बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। Pakistan और दुनिया भर में देखने और सुनने वालों को Abdul Qadir का सलाम। क्यों आप लोग इतना डाउन डाउन सा फील कर रहे हैं, क्यों इतना अपसेट है, क्यों इतना परेशान है? कौमों के ऊपर ये मुश्किल वक्त इस तरह के आते रहते हैं, हमेशा के लिए नहीं रहता। मुश्किल वक्त है अभी, I know, I understand, लेकिन आसानी इंशाल्लाह इंशाल्लाह आएगी। हमें भी कभी कभी लगता है कि जो आपसे बातचीत कर रहे हैं कि पता नहीं दोबारा कर पाएंगे नहीं कर पाएंगे, मौका मिलेगा अपनी बात कहने का या नहीं कहने का। लेकिन इसका मतलब ये तो नहीं कि सर झुका के खामोश होके बिल्कुल साइड पर बैठ जाएं। तो चिन अप रखिए और अच्छे वक्त की उम्मीद रखें कि इंशाल्लाह इंशाल्लाह अच्छा वक्त आएगा। क्योंकि मेरा बिलीव है, बाकियों का भी होगा डेफिनेटली, कि ये मुश्किल वक्त है तो सही, लॉन्ग लास्टिंग नहीं है, देर तक नहीं रहना। इतना मुश्किल वक्त रहेगा रहेगा रहेगा, एट the and इंशाल्लाह आसानी आएगी, Pakistan के लिए अच्छा वक्त आएगा। अभी हालात मुश्किल हैं और ख़ास तौर पर सियासी तो हैं ही हैं मुश्किल, लेकिन मुआशी तौर पर जो मुश्किलात इन दिनों पाकिस्तानियों को फेस करना पड़ रही हैं, लाइक करेंसी, Pakistan का पैसा रुपया डॉलर 308 रुपये तक पहुंच गया। मैं सोच भी नहीं सकता था कि 300 तक या इससे क्रॉस कर जाएगा डॉलर पाकिस्तानी रुपये के मुकाबले में। और जितनी गिरावट का शिकार हो चुका Pakistan का पैसा या Pakistan की करेंसी, अब रिकवरी तकरीबन नामुमकिन लग रही है, बहुत मुश्किल है रिकवरी हो सके। और जो भी अब पाकिस्तानी करेंसी में कमा रहा है, यहाँ के रहने वाले लोकल जो हैं, अनसर्टेनिटी शायद उनका देर तक पीछा करेगी। लेकिन ये अनसर्टेनिटी तब ही ख़त्म हो पाएगी जब मुल्क में ये सियासी अफरा तफरी थोड़ी सी थमेगी। अभी थोड़ा सा मुश्किल लग रहा है, ख़ास तौर पर एक सियासी जमात के जो वर्कर्स हैं या सपोर्टर्स हैं, उनको लग रहा है कि हालात बहुत ख़राब हो गए हैं। ख़राब तो हैं ऑब्वियसली, लेकिन ये लॉन्ग लास्टिंग है, देर तक ऐसा ही रहेगा तो मुझे लगता है कि सस्टेन नहीं हो पाएगा। एट the and कुछ अच्छा होगा Pakistan के लिए, कोई वे फॉरवर्ड निकलेगा। तो imran khan एक बार फिर वापस आए अब से कुछ देर पहले और ट्विटर स्पेस उन्होंने ज्वाइन की दूसरी बार। एक बार पहले की थी जब रिकॉर्ड बना था ट्विटर स्पेस का, अब एक बार दोबारा से उन्होंने ज्वाइन की। अभी भी लगभग कोई 60-65 हज़ार के करीब लोगों ने उनको बयक वक्त सुना और imran khan ने सवालों के जवाब दिए। कुछ उन्होंने बड़ी अच्छी बातें की हैं जिसके ऊपर मैं आगे चल के बात करूंगा, लेकिन मुझे पूरी उम्मीद है कि उन्होंने जिस तरह से आप लोगों को मोटिवेट रखा हुआ है, जिस तरह से आप लोगों को हौसला देते रहते हैं, बहुत अच्छा लगा होगा आप लोगों को उनकी बातें सुन के। और जो सबसे बेहतरीन बात आज के पूरे ये 1-1.25 घंटे के सेगमेंट में मुझे महसूस हुई, खुलकर और बग़ैर किसी वो झिझक के उन्होंने 9 मई के वाक़यात की एक बार फिर मजम्मत की और कहा कि ये जुर्म था जो 9 मई को बिल्डिंग्स जलाई गई, ये जुर्म था, ये नहीं होना चाहिए था। और ये बड़ी अच्छी बात है, बड़ी क्लैरिटी के साथ उन्होंने की। लेकिन साथ ही उन्होंने ये भी कहा कि इसकी आड़ में जो कुछ हो रहा है इस वक्त बाज़ार नज़र आ रहा है, पार्टी को दबाने की जो कोशिश है, ये शायद उनको लगता है कि कामयाब नहीं हो सकेगी। और वो ये कहते हैं imran khan के कोट एंड कोट वर्ड्स ये कि अल्लाह ताला ने भी कुरान पाक में फरमाया है कि हर मुश्किल के बाद आसानी है। तो अभी मुश्किल वक्त है लेकिन आगे आसानी आएगी। मुश्किल वक्त अभी ख़त्म इसलिए नहीं होगा क्योंकि अभी उनकी पेशियाँ, उनका बहुत सारा कानूनी मामला रहता है। अभी कल भी उनकी नैब में पेशी है और उससे पहले उन्होंने आज ही आप लोगों को बता दिया कि 80% इम्कानात हैं कि उन्हें गिरफ़्तार किया जा सकता है, अटैम्प्ट हो सकती है। अब इतना कुछ जो हो चुका, पूरी लीडरशिप ही इस वक्त जेलों में है। आज शीरी मज़ारी चौथी बार रिहा होने के बाद गिरफ़्तार हुई हैं, चौथी बार। मैं इमेजिन नहीं कर पा रहा हूँ इस वक्त Pakistan की सूरत हाल को अगर मैं सम अप करूँ किसी एक लाइन में, किसी एक चीज़ में, मतलब कानून की हुक्मरानी को, आइन की बालादस्ती को या बाकी सारे मामलात को अगर मैं सम अप करूँ सिर्फ एक चीज़ में, तो वो ये है कि एक 72 साल ख़ातून चौथी बार गिरफ़्तार हुई हैं, किसी जुर्म में नहीं। एक बार रिहाई के बाद दूसरी बार गिरफ़्तार, रिहाई के बाद तीसरी बार गिरफ़्तार और रिहा होते ही चौथी बार गिरफ़्तार। तो ये इस वक्त की सिचुएशन है और imran khan साहब ने अपनी भी मुमकिना गिरफ़्तारी का ख़दशा ज़ाहिर किया है। लेकिन साथ ही उन्होंने ये भी कहा कि इससे उनकी पार्टी दबाई नहीं जा सकेगी और वो मज़ीद मकबूल होगी और उनका वोट बैंक बढ़ता ही जाएगा। वोट बैंक नहीं ख़त्म हो रहा। ये कुछ लोग, मैं देख रहा था इंडिपेंडेंट राय देने वाले जो लोग हैं, कुछ लोग तो है ना जिनका झुकाव हो सकता है, लेकिन कुछ लोग इंडिपेंडेंट राय देते हुए ये कह रहे हैं कि imran khan के पास सारा कुछ था, उनके पास वोटर्स थे, सपोर्टर्स थे, उनके पास चार्ज क्राउड था, उनके पास मॉरल ग्राउंड था, सारा कुछ था, लेकिन अब उनके पास एक बहुत तगड़ा वोट बैंक डेवलप हो रहा है। पहले भी था, ऐसा नहीं कि पहले नहीं था, अब और तेज़ी से हो रहा है क्योंकि सिंपैथीज़ जो है ना वो वोट बैंक के साथ चलती हैं, वो वोट बैंक को लेके आगे कैरी करती हैं। तो वो जो सिंपैथीज़ वाला पैकेट था या ब्रैकेट थी वो अब बहुत तेज़ी से फिल हो रही है। तो let's see के कहाँ तक उनकी ये बात दुरुस्त है। लेकिन उनका एक और मानना भी है, इसके ऊपर उन्होंने अमली इकदामात भी आज करके दिखाए कि मेरे आधे टिकट होल्डर्स भी अगर मेरी पार्टी को छोड़ के चले जाएं, मैं तब भी नए लोगों को मौका दूंगा, नए लोगों को आगे लेके आऊँगा। तो अगर वो नए लोगों को आगे लाएंगे तो क्या आप लोग एक्सेप्ट करने के लिए तैयार हैं नए लोगों को? तो मुझे ऐसा लगता है कि आप लोग तो चाहते ही ये हो कि नए लोग आए पार्टी में, नए लोगों को मौका मिले। और इसी के पेश नज़र अब देखें ना, आमिर कियानी छोड़ के गए पार्टी, imran khan को उसका बड़ा दुख है, सीनियर थे, 20-26 साल से उनकी स्ट्रगल थी पार्टी के साथ, लेकिन वो छोड़ के गए तो इसका ये मतलब नहीं कि पार्टी ने काम करना छोड़ दिया या पार्टी ख़त्म हो गई। उन्होंने उसकी जगह सदाकत अली अब्बासी को अपॉइंट कर दिया। फिर कोई और फैज़ कमोका थे, वो छोड़ के गए पार्टी इस मुश्किल वक्त में, तो उन्होंने फ़र्रुख हबीब को उनकी जगह नामजदगी कर दी। तो यंग लोगों को मौका मिल रहा है, नए लोगों को मौका मिल रहा है। तो ये हमें देखने को मिलेगा आइंदा आने वाले दिनों में कि पार्टी में नए लोग किस तरह से इंसर्ट होते हैं या किस तरह से वो अपना किरदार अदा कर सकते हैं। बहरहाल मुतबादल लोगों के लिए मैदान इस वक्त खुला है और वो लोग जो आगे आना चाहते हैं उनके लिए शायद ये एक अच्छी अपॉर्चुनिटी होगी। इस सारे मामले में सुप्रीम कोर्ट ऑफ Pakistan का किरदार इंतहाई अहम होता जा रहा है। आप लोगों को मायूसी ज़रूर है सुप्रीम कोर्ट से, लेकिन हालात को भी तो देखें। एक लम्हे के लिए अपने आप को मुअज़्ज़ज़ चीफ़ जस्टिस की जगह पर रख के देखें, एक लम्हे के लिए अपने आप को उन जजेस की जगह पर रख के देखें जो आइन और कानून पर अमल दरामद कराना चाहते हैं। हुकूमत के जो इकदामात हैं, हालिया इकदामात, ये जो जुडिशल कमीशन कायम किया और जजेस को लेकर जिस तरह के उनके रिमार्क्स रहे हैं या जिस तरह पार्लियामेंट में तकारीर रही हैं या जो इस वक्त हुकूमत करना चाहती है या जो हुकूमत के अज़ाइम हैं उनको भी अगर देखें तो जजेस के पास बहुत महदूद ऑप्शन है। और एक तो ये है ना कि उनके पास अथॉरिटी तो है उनके पास, लेकिन उस अथॉरिटी को एग्जीक्यूट कराने की जो पावर होती है, जो स्टेट आगे फंक्शन करती है, उससे कहीं ना कहीं उनकी वो ताकत कम की गई है। तो मैं होपफुल ज़रूर हूँ, लेकिन कोई बहुत ज़्यादा पॉजिटिविटी आगे इस सेंस में नहीं देख रहा कि चीफ जस्टिस या अदलिया को बहुत लैंडमार्क किस्म का कोई काम कर दिखाएगी। हाँ, ये ज़रूर हो सकता है कि imran khan की जो गवर्नमेंट्स हैं, मुश्किल है, लेकिन मेरी अपनी सोच है, मेरी अपनी राय है, इससे आप इख्तलाफ कर सकते हैं और भी लोगों ने इख्तलाफ किया है इस पॉइंट से, लेकिन मुझे ऐसा कहीं ना कहीं लगता है कि इस सारी सिचुएशन में जहाँ सब कुछ फंस गया है एकदम से, कि ना आप आगे निकल पा रहे हैं, ना आप पीछे जा पा रहे हैं, ना हट रहे हैं, ना फैसले पर अमल दरामद हो रहा है, तो अगर पंजाब या केपी गवर्नमेंट्स रिस्टोर होती हैं तो क्या इसका कोई पॉजिटिव बेनिफिट मिल सकता है imran khan को, इन अ सेंस कि वो निगोशिएशन पावर रीगेन कर सकें, या सूबे में जो इतना मैसिव क्रैकडाउन हो रहा है, मैंने अपनी 12 साल 13 साल रिपोर्टिंग में ऐसा क्रैकडाउन कभी नहीं देखा, कभी महसूस नहीं किया। जो लोगों में फेयर इस वक्त मैं देख पा रहा हूँ वो मैंने कभी नहीं देखा। तो क्या वो एक चीज़ कम की जा सकती है या लोगों में कुछ थोड़ा साई ऑफ रिलीफ लाया जा सकता है, या अब बहुत देर हो चुकी है, या अब वापसी का रास्ता नहीं है, जाना तो अब आगे ही जाना है। तो ये कुछ चीज़ें हैं जिनको सोचना है, लेकिन मेरी अपनी राय है कि अगर इस क्रूशल मौके पे कुछ ऐसा फैसला किया जाए जो अमल दरामद भी हो सके, ऐसा नहीं है कि उसके ऊपर लाइक अगर आप इंतखाबात का ही हुक्म दे के चले जाते हैं और वो नहीं कराते तो अमल दरामद तो ना हुआ, कोई ऐसा हुक्म जिसके ऊपर अमल दरामद हो सके, जिसके नतीजे में ये जो फंसी हुई गुत्थियाँ हैं ये सुलझ सकें किसी तरह से या राह हमवार हो सके, तो वो होगा।
अब इस क्रूशल मौके पे मुज़ाकरात बिल्कुल नहीं हो रहे, कतअन नहीं हो रहे। अगर आपको कोई शख्स ये बताए कि मुज़ाकरात हो रहे हैं, नहीं हो रहे, कोई बातचीत हो रही है, नहीं हो रही, क्योंकि जिनसे बातचीत करनी है वो हैं imran khan. imran khan से अभी कोई राब्ता नहीं है। बाकी उनके जो दाएं बाएं लोग होते हैं जिनसे इधर उधर से ऑफ the record या गैर रस्मी राब्ता जिसे आप कहते हैं वो हो सकता है, वो सारे जेलों में हैं, वो अहकामात के बावजूद रिहा नहीं हो पा रहे। तो इसलिए मुज़ाकरात का कोई ऑप्शन नज़र नहीं आता। और कुछ लोग जैसे कहते हैं ना, imran khan बाहर चला जाए, मुल्क से बाहर चला जाए, या उनको पूछा भी जाता है कि कोई आपको ऑप्शन दी जाती है, बाहर वो जा नहीं सकते। इसलिए नहीं कि उनका जीना मरना ही Pakistan में है या बाहर उनकी कोई जायदाद नहीं है इसलिए नहीं जा सकते। ऑब्वियसली जाना चाहें तो जा सकते हैं, लेकिन imran khan की पार्टी सिर्फ imran khan के गिर्द घूमती है। अगर imran khan बाहर चले गए फिर उनकी पार्टी नहीं संभल सकेगी। अगर तो वो यहाँ पे रहते हैं, वो चाहे जेल में रहें या रेल में रहें या जिधर भी रहें, अगर तो अपने मुल्क में हैं तब तो उनका वोट बैंक सस्टेन कर सकता है। लेकिन अगर वो किसी भी स्टेज पे, जो कि मुझे लगता नहीं है, जिसके कोई इम्कानात 0.0.5% भी नहीं है कि बाहर चले जाएं, अगर वो होता है तो फिर मेरा ख्याल है कि लाखों लोग जो उनके उस नज़रिए के साथ जुड़े हैं वो मायूस होंगे उनके बाहर जाने से। इसलिए मेरा नहीं ख्याल कि imran khan ऐसा कोई फ़ैसला करने लगे हैं। और सिविल सोसाइटी ने अपने तौर पे कोशिश की थी मुज़ाकरात की, जिसमें कुछ एंकर्स थे, कुछ सिविल सोसाइटी के लोग थे, वो imran khan के पास गए। फिर वो सिराजुल हक साहब भी एक्टिवेट हुए थे, फिर हुकूमत और PTI के दरमियान भी बराह रास्त मुज़ाकरात हुए थे। ये सारी कोशिशें इस वक्त ख़त्म हो चुकी हैं और अभी एट the moment कोई सॉलिड कंक्रीट चीज़ इस वक्त नहीं है। हाँ, इंटरनेशनल सतह पर आवाज़ें उठ रही हैं Pakistan में। अब चूँकि हालात ऐसे हैं कि कोई आवाज़ सही से उठा भी नहीं सकता, तो इंटरनेशनल सतह पर लोग अपने तौर पर जितनी हो सकता है, जो जिस हद तक हो सकता है कोशिश करके आवाज़ बुलंद कर रहे हैं। तो आलमी सतह से अगर कोई दबाव बढ़े तो वही एक तरीका है। Pakistan से दबाव बढ़ाने का अब कोई तरीका नहीं है, क्योंकि मैंने एक फुटेज देखी है जिसको देखने के बाद मैं थोड़ा अपसेट भी हुआ। 4-5 लोग हैं, बिल्कुल पुरअमन लोग हैं, बिल्कुल पुरअमन है, ना कोई नारेबाजी है ना कोई कुछ है, सिर्फ ये है कि खड़े हैं एक जगह पे, पुरअमन तरीके से खड़े हैं। और वो उनको भी जिस तरह से पुलिस आई और लेके चली गई, वो नौजवान बेचारा हंस रहा था और वो देख रहा था कि ये क्या कर रहे हैं, लेकिन वो ले गए। अब जब ले गए, बंद कर दिया जेल में, तो कोई ऑप्शन नहीं है, रिहा होंगे फिर पकड़े जाएंगे। आज भी बहुत सारे कारकुनान को रिहा करने का हाई कोर्ट्स ने हुक्म दिया, अदालतों ने हुक्म दिया। वो जैसे ही कारकुनान जेल से बाहर निकलते हैं, आगे इस्तकबाल के लिए पुलिस की गाड़ियाँ खड़ी हैं, वो जनाब पकड़ते हैं फिर ले जाते हैं। तो ये मैं हंस जो रहा हूँ ना, ये कोई मुझे वो फील नहीं है कि मैं कोई खुशी से हंस रहा हूँ। एक ऐसी सूरत हाल को देख रहा हूँ जो अफसोसनाक है और इसका कोई पॉजिटिव एंड रिज़ल्ट नहीं है।
तो कल मैं कोई व्लॉग किया तो मुझे मेरे एक जानने वाले हैं, उन्होंने कहा आपका दुआइया व्लॉग होता है। <laughs> मतलब मैं एंड पे दुआ करा देता हूँ ना कि अल्लाह ताला Pakistan के हालात पे रहम करे, बेहतरी फरमाए। तो और बंदा क्या कर सकता है मुझे बताएं। इन हालात में मायूसी तो है हर तरफ, लेकिन अगर दुआ भी ना करें और अच्छे हालात की उम्मीद भी ना करें तो फिर क्या करें। तो दुआइया व्लॉग तो हमारा रहेगा ही रहेगा, दुआ करते भी हैं और ये जारी भी रहनी चाहिए। पहली ये कि अल्लाह ताला Pakistan के हालात पर रहम फरमाए, अपना ख़ुसूसी करम फरमाए। जो फ़ैसले करने वाले लोग हैं, जिनके हाथ में अल्लाह ताला ने पावर दी है, ताकत दी है, वो अवाम के साथ मिल के फ़ैसला करें, अवाम के साथ, अवाम की उमंगों के मुताबिक अगर फ़ैसला करें, एकजुट होके करें, तो हमें ना अंदरूनी दुश्मन की ज़रूरत है ना बैरूनी दुश्मन की ज़रूरत है। हम मिल के सारे मुकाबला कर सकते हैं और सबको जवाब दे सकते हैं। सिर्फ ये है कि फ़ैसलों में थोड़ी हिकमत होनी चाहिए, वक्त के हालात के मुताबिक, Pakistan की मुआशी सूरत हाल के मुताबिक। ये नहीं है कि बस जिस तरह चल रहा है इसी तरह चलाएं। हिकमत के साथ फ़ैसला होगा तो बेहतरी होगी। और एक और दुआ कि हमारे इमरान रियाज़ भाई, अल्लाह ताला उनको खैरियत से रखे। अच्छी खबरें आ रही हैं उनके हवाले से, उनकी सेहत सलामती के हवाले से और भी अच्छी खबरों की ज़रूरत है। सिर्फ ये कि वो अपनी फैमिली के साथ जा मिलें। इस हवाले से स्पेकुलेशंस बहुत ज़्यादा होती हैं, पता नहीं लोग क्या क्या कुछ कह देते हैं ये सोचे समझे बगैर कि उनकी फ़ैमिली के ऊपर क्या बीत रही होगी। इसलिए इन हालात में गलत ख़बरों से, प्रोपेगेंडा से और ऐसे लोगों से बच के रहना है आपने जो आप लोगों को इस्तेमाल कर रहे हैं अपने व्यूज़, लाइक्स, इन सारी चीज़ों के लिए और आपको गुमराह करते हैं। खुदा के वास्ते उन लोगों की बातों में ना आएँ, अपने मुल्क का सोचें, अपने मुल्क के इदारों का सोचें, अपने मुल्क के जो लोग इस वक्त मुश्किल में हैं उनका सोचें। किसी से कोई नफ़रत करने की ज़रूरत नहीं है, ना इदारों से टकराने की ज़रूरत है, ना अपने लोगों से नफ़रत करने की ज़रूरत है, ना किसी और तरफ जाने की ज़रूरत है। सिर्फ प्यार, मोहब्बत, अमन के साथ रहने के लिए अपनी अपनी कोशिशें करने की ज़रूरत है। आज तक के लिए इतना ही। अपना बहुत सा ख्याल रखिए। अल्लाह हाफ़िज़।